तो हेलो गाइस, नमस्कार, मैं मनोज चौधरी और आप सभी लोग के साथ हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ। तो गाइस, जितने भी हमारे एईपीएस संचालक है, एईपीएस सर्विस यूज करते हैं या आधार कार्ड से पेमेंट निकालते हैं, तो उन सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी खबर है, या यूं बोल सकते हैं कि अब तक का उनके लिए सबसे बड़ा अपडेट हो सकता है, जिसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। तो गाइस, वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है। यदि आप वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं तो हो सकता है आगे चल के आप एईपीएस सर्विस ना यूज कर पाए या एईपीएस सर्विस यूज करने में आपको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि पिछले दो साल से कंपनी, बैंक और एनपीसीआई मिलकर लगातार कुछ ना कुछ अपडेट कर रहे हैं। आपको पता है कि आगे चल के आप एईपीएस सर्विस यूज करने के लिए कहीं से भी आईडी ले पा रहे थे और किसी भी लोकेशन पे आईडी को चला पा रहे थे, लेकिन पिछले एक दो साल से आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आईडी को भी लेने के लिए आपको लोकल के डिस्ट्रीब्यूटर या लोकल के सेल्स टीम से कॉन्टेक्ट करना पड़ रहा है। और दूसरी चीज क्या कहें कि आपको आईडी चलाने के लिए भी आपको अपने शॉप पे ही आईडी को यूज करना पड़ रहा है। तो तरह तरह की समस्याओं का सामना करने को मिल रहा है और भी कई सारे यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। अभी हाल ही में आपको टू फैक्ट का ऑप्शन देखने को मिला कि आपको टू फैक्ट है, यानी कि डेली आपको ट्रांजेक्शन करने से पहले आपको एक फिंगर लगाना काफी जरूरी है। तो तरह तरह का अपडेट आपको देखने को मिला। अभी हाल फिलहाल मैंने एक और अपडेट दिया था जिसमें बताया था कि पिछले दो साल से भी ये अपडेट चल रहा था कि आपको स्लिप ट्रांजेक्शन नहीं करना, यानी कि दस रुपये, बीस रुपये या तीस रुपये एक्स्ट्रा अमाउंट ऐड करके ट्रांजेक्शन नहीं करना था। तो काफी बार क्या होता है, रिटेलर बार बार मना करने के बाद भी ये ट्रांजेक्शन कर लेता था। लेकिन अभी एनपीसीआई की तरफ से एक नया गाइडलाइन आ चुका है, जिसकी जानकारी मैंने आपको अगले वीडियो में दे रखा है, जिसका वीडियो आपको आई बटन या वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जाकर सभी को देख सकते हैं। वहां पर आपको प्रॉपर जानकारी मिल जाएगा कि उसमें क्या क्या अपडेट हुए हैं। तो पहला तो अपडेट वो हो चुका है, अभी दूसरा जो अपडेट है ये काफी मतलब जबरदस्त अपडेट है, या आप सभी के लिए काफी बड़ा अपडेट हो सकता है, जिसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पर डिटेल्स शेयर करने वाला हूँ। तो गाइस, दूसरे अपडेट की हम लोग बात कर लें तो दूसरे अपडेट से हमारे सभी रिटेल्स भाइयों के एईपीएस बिजनेस पे काफी प्रभाव पड़ने वाला है। गाइस, जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि अभी तक आपको एईपीएस सर्विस यूज करने के लिए दिन में एक बार टू फैक्ट वेरिफिकेशन करना पड़ रहा था, जिसमें कई बार क्या होता था कि हमारे बहुत सारे रिटेल भाई ऐसे हैं जिनके घर के किसी फैमिली मेंबर के नाम पे या उनके फ्रेंड के नाम पे या उनके फादर के नाम पे या उनके किसी एम्प्लॉय के नाम पर एईपीएस सर्विस चलता था, जिसमें क्या होता था कि दिन में वो एक बार टू फैक्ट वेरिफिकेशन करके दे देता था, तो वो पूरा दिन आसानी से एईपीएस सर्विस यूज कर पा रहे थे। या कई बार ऐसा होता था कि जो घर का मेन या घर का मेन जो एम्प्लॉय होता था या उस शॉप का जो मेन एम्प्लॉय होता था वो एक बार टू फैक्ट वेरिफिकेशन करके चला जाता था, उनका जो भी स्टाफ या जिनका घर का कोई भी पर्सन था वो उस एईपीएस सर्विस को दिन भर लगातार यूज कर पा रहा था।
अभी तक यह सर्विस था, बट 1 जनवरी 2024 से एनपीसीआई की तरफ से नई गाइडलाइन जारी की जा रही है, जिसमें प्रत्येक ट्रांजैक्शन के पीछे आपको प्रत्येक बार फिंगर लगाना पड़ेगा। इसमें भी कई सारे रूल्स है जिसकी जानकारी मैं आपको आगे शेयर करने वाला हूं। अभी तक क्या था कि जितने भी हमारे एईपीएस संचालक भाई थे, एईपीएस सर्विस चलाने वाले थे, वो क्या करते थे, घर में किसी फैमिली के नाम पे एईपीएस सर्विस होता था तो वो दिन में एक बार फिंगर लगा के चले जाते थे और पूरा दिन आसानी से ट्रांजेक्शन कर पा रहे थे। लेकिन लगातार फ्रॉड को देखते हुए, लगातार यहाँ पर कई बार गलत ट्रांजैक्शन को देखते हुए एनपीसीआई ने लगातार कुछ ना कुछ बदलाव के यहाँ पर टू फैक्ट आपके लिए जारी किया। उसके बाद भी कई सारे फ्रॉड यहाँ पर आपको देखने को मिल पा रहे थे। तो यहाँ पर एनपीसीआई ने दोबारा से एक निर्णय लिया, जहाँ पर क्या किया कि आपको हर ट्रांजैक्शन के पीछे यहाँ पर आपको टू फैक्ट वेरिफिकेशन करना जरूरी है। इसमें रूल्स दूसरा क्या है, रूल्स ये है कि यहाँ पर आपको प्रत्येक ट्रांजैक्शन करने के लिए तीन मिनट का टाइमिंग दिया जाएगा। यदि आप एक एईपीएस ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसमें लगभग से लगभग आपका तीन मिनट का टाइम लग जाता है। तो एक बार आप फिंगर लगाते हैं तो उसके बाद यदि आप सपोज दस मान के चलिए कि एक मिनट के अंदर आपने अगर एक एईपीएस ट्रांजैक्शन कर लिया तो उसके बाद आप तीन मिनट के अंदर ही दूसरा कस्टमर आ गया तो दूसरा भी एईपीएस कर पाएंगे। यदि उसी के अंतराल में तीसरा कस्टमर का तो उसका भी आप एईपीएस कर पाएंगे। तो यदि आप लगातार कंटिन्यू एईपीएस सर्विस यूज कर रहे हैं उसमें तीन मिनट का गैप नहीं मिल पा रहा है तो वहां पर आप लगातार एईपीएस सर्विस यूज कर पाएंगे, वहां पर कोई भी टू फैक्टर वेरिफिकेशन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन सपोज जैसे आपने कस्टमर का एईपीएस सर्विस किया, वहां पर एक ट्रांजेक्शन किया और उसके तीन मिनट के अंतराल में कोई और कस्टमर आ गया तो वहां पर आपको टू फैक्ट वेरिफिकेशन करना जरूरी है। ये दूसरा फैक्ट हो गया। यहाँ पर तीसरे फैक्ट की हम लोग बात कर लें तो यहाँ पर क्या है कि आपको जो भी एईपीएस ट्रांजेक्शन करना है, जो भी एईपीएस लेन देन करना है, वो अपने शॉप के लोकेशन पे ही करना है एज पर एनपीसीआई गाइडलाइन के अनुसार। उसके अनुसार आपको अपने शॉप लोकेशन पे करना, अदर लोकेशन पे आप करते हैं तो वहां पर भी आपका सस्पिशियस ट्रांजैक्शन माना जाएगा, वहां पर आपकी आईडी को ब्लॉक कर दिया जाएगा। चौथे फैक्ट की हम लोग बात करें तो चौथा फैक्ट यहाँ पर क्या है कि ऐसा होता था कि पहले क्या था कि दिन में एक बार टू फैक्ट वेरिफिकेशन करने के लिए काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता था। कई बार फिंगर मैच नहीं होता था, कई बार उनका टू फैक्ट वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा था। दिन में एक बार करने का ये हाल था। लेकिन अभी क्या है, दिन में आपको दस ट्रांजैक्शन करने के लिए दस बार टू फैक्ट वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आपका नंबर ऑफ सक्सेस रेट या नंबर ऑफ फेल्ड बोल सकते हैं। यदि आप नंबर ऑफ फेल्ड आपका ज्यादा होता है कि एक कस्टमर का आप यहाँ पर अगर ट्रांजैक्शन करने जा रहे हैं और वहां पर आपका एक दो बार आपका फिंगर नहीं लग रहा, लगातार आप उसको तीन चार बार अपना फिंगर कर रहे हैं तो वहां पर भी एनपीसीआई इसको सस्पिशियस या फ्रॉड ट्रांजैक्शन मान सकता है, वहां पर भी आपकी आईडी को ब्लॉक कर सकता है। एग्जाम्पल हम लोग मान सकते हैं यहाँ पर कि दिन में आपने 20 ट्रांजैक्शन किया, यानी कि 20 बार फिंगर लगाया और 20 में से आपका 10 जो फिंगर, 10 बार जो फिंगर था वो फेल चला गया, यानी कि 50% आपका जो रेशियो था फेल का चला गया, तो उस केस में भी एनपीसीआई इसको सस्पिशियस ट्रांजैक्शन या फ्रॉड ट्रांजैक्शन मान सकता है। तो अब ऐसा प्रयास करें कि एक बार में ही आपका फिंगर लग जाए या एक से दो बार में आपका two factor verification successfully complete हो जाए। ये चौथा फैक्ट था यहाँ पर। तो इन सभी चीजों का ध्यान रखना है। और सबसे यहाँ पर महत्वपूर्ण चीजें ये ध्यान रखनी है, कई बार ऐसा क्या होता था कि एक कस्टमर क्या होता है कि आपको एक बार आता है और एक ही बैंक में वो दो तीन बैंकों का एक बार में लेन देन करता है। जैसे मान के सपोज एग्जाम्पल उसने क्या किया, एक बैंक से पैसा निकाल लिया और वो दूसरे बैंक से पैसा निकाल लिया एक ही आधार से, तो उस केस में बैंक इसको सस्पिशियस ट्रांजैक्शन या फ्रॉड ट्रांजैक्शन मान सकता है। तो आप प्रयास करें कि एक कस्टमर का एक बैंक से एक ही बार लेन देन करें। तो ये सारे कुछ नए नियम थे जैसा कि मैंने आपको बता दिया। एक अपडेट तो दो, दो जो कि दो चार दिन पहले आ चुका है, जिसकी जानकारी मैंने ऑलरेडी वीडियो के माध्यम से शेयर किया हुआ है। यदि अभी तक उस वीडियो को आपने नहीं देखा, जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। बाकी ये जो अपडेट ये 1 जनवरी 2024 से लागू होने वाला है। तो जितने भी हमारे एईपीएस संचालक है, एईपीएस सर्विस यूज करते हैं, यदि वो पहले से घर में किसी और फैमिली के नाम पे आईडी चला रहे हैं और या किसी रिलेटिव के नाम पे चला या अपने भाई के नाम पे चला रहे हैं, तो यदि उनके नाम पर आईडी नहीं है तो वो आईडी बना ले, अगर हो पॉसिबल हो तो बना के अपने ही आईडी से एईपीएस यूज कर, ताकि आगे चल के उनको कोई भी दिक्कत ना हो। तो बस आपको यही जानकारी शेयर कर, शेयर करना था। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी ये थोड़ा सा लंबा होगा और ये जानकारी आपको काफ़ी मतलब एक तरह से अच्छी तो नहीं लगी, बट क्योंकि आपको जानकारी शेयर करना बहुत ही जरूरी था, क्योंकि अपडेट काफ़ी बैड आप लोग के अपडेट से आपको काफ़ी मतलब नुकसान होने वाला है। तो बस यही आपको एक छोटा सा जानकारी शेयर करना था। वीडियो अच्छा, वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनको भी जानकारी लग सके। मैं मिलता हूँ किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।